Welcome to Inspire Physics Classes दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखेंगे जड़त्व आघूर्ण से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और ये सभी क्वेश्चन वलय, चकती, ठोस बेलन, ठोस गोला, गोलीय कोश के जड़त्व आघूर्ण से संबंधित हैं। ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही यूजफुल साबित होंगे और क्योंकि यह एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और यह प्रीवियस एग्जामों में भी पूछे हुए हैं। तो चलिए देखते हैं इन।
आज के क्वेश्चनों की शुरुआत करने से पहले हम इस इंडेक्स को देखते हैं, क्योंकि ये इंडेक्स तो है आज के क्वेश्चनों के लिए बहुत ही यूज़फुल होगी, उसमें बीच बीच में काम आएगी, इसलिए देखते हैं पहले इस इंडेक्स को। इंडेक्स में हमें बताया गया है कि जो विभिन्न प्रकार की जो वस्तुएं होती हैं उनके लिए घूर्णन त्रिज्या का मान और जड़त्व आघूर्ण का मान। तो देखिए जो वर्ताकार वलय होती है उसके लिए घूर्णन त्रिज्या का मान रियल यानी वास्तविक त्रिज्या के बराबर होता है, यानी आर होता है। और जो वर्ताकार चकती या ठोस बेलन होता है उसके उसके लिए घूर्णन त्रिज्या का मान आर अपॉन रूट दो होता है। और गोलीय कोश के लिए रूट दो बटे तीन इंटू आर होता है और ठोस गोले के लिए root two by five into R होता है। इस तरह जड़त्व आघूर्ण का सूत्र होता है एम के स्क्वायर और इसमें मान रखते हैं तो वर्ताकार वलय और ठोस बेलनाकार के लिए एम आर स्क्वायर हो जाएगा और वर्ताकार चकती और ठोस बेलन के लिए एक बटे दो एम आर स्क्वायर हो जाएगा और गोलीय कोश के लिए दो बटे तीन एम आर स्क्वायर हो जाएगा और ठोस गोले के लिए two by five M R square हो जाएगा। तो दोस्तों एक बार इस इंडेक्स को वीडियो को पॉज करके पूरी तरह से देख लीजिए और समझ लीजिए, क्योंकि यह इंडेक्स वीडियो के अंदर बहुत ही काम आएगी। अब देखते हैं हमारे पहले क्वेश्चन को। पहले क्वेश्चन में हमें लंबवत अक्षों की प्रमेय के बारे में बताया गया है कि वस्तु को यदि एक्स जेड तल में रखा जाता है तो निम्न में से कौन सी इक्वेशन है वो सही होगी। तो देखिए दोस्तों, जो लंबवत अक्षों की प्रमेय होती है वो हमें कहते हैं कि जब किसी वस्तु को किसी दो तल में यानी कि किसी तल में रखा जाता है तो जो तल के लंबवत वाला अक्ष होता है उसके सापेक्ष जो जड़त्व आघूर्ण होता है वह अन्य दो अक्षों के योग के बराबर होता है। तो यहाँ पर हमें वस्तु को एक्स जेड तल में रखा गया है, तो यदि वस्तु को एक्स जेड तल में रखा जाता है तो उसके लंबवत अक्ष वाई तल होगा, वाई अक्ष होगा, तो इसके सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण होगा आई वाई, और यह है जो तल में दो अक्ष होते हैं उनके योग के बराबर होगा, मतलब कि I X plus I Z के बराबर। तो यह इक्वेशन हमारी ऑप्शन नंबर दो से मैच खाती है, तो ऑप्शन नंबर दो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन समांतर अक्षों के प्रमेय के बारे में बताया गया है। तो समांतर अक्षों की प्रमेय होती है वो जो ये होती है कि कोई भी वस्तु है, मान लो एक वलय है।
और इसका एक गुरुत्व केंद्र होता है। दोस्तों गुरुत्व केंद्र वह केंद्र होता है जिसके सापेक्ष उसका जो द्रव्यमान आघूर्ण होता है वो शून्य होता है, या फिर जो यहाँ पर अपन मान सकते हैं कि द्रव्यमान केंद्र होता है। तो इस, इसके सापेक्ष मान लो ये एक्स है और हमें इसके समांतर किसी अन्य एक्स का के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण निकालना है। तो इसके निकालने के लिए हमें समांतर अक्षों के प्रमेय का प्रयोग करते हैं और वह प्रमेय हमें यह बताती है कि इस अन्य अक्ष के सापेक्ष जो जड़त्व आघूर्ण आई होगा वह जो गुरुत्व अक्ष होता है या गुरुत्व अक्ष होता है आई जी, उसके अंदर एम डी स्क्वायर जोड़ा जाता है। तो यहाँ पर डी स्क्वायर तो होता है यानी डी इनके मध्य की दूरी होती है और एम इसका द्रव्यमान होता है। तो समांतर अक्ष पर में ये हमें यही बताती है कि जो अन्य अक्ष होता है जो गुरुत्व अक्ष के समांतर है उसका जड़त्व आघूर्ण I G plus M D square होगा। यहाँ पर आई जी गुरुत्व अक्ष का जड़त्व आघूर्ण है और यहाँ पर डी इनके मध्य की दूरी है और एम इसका द्रव्यमान है। तो इस इक्वेशन को अपन ऐसे भी लिख सकते हैं कि ये जो आई जी है इसको इधर और एम डी स्क्वायर को है इधर ट्रांसफ़र कर दें तो यह इधर माइनस में आ जाएगा। तो हमारी इक्वेशन बनेगी आई जी बराबर I minus M D square, क्योंकि एम डी स्क्वायर इस आने पर माइनस हो जाएगा। तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर चार, क्योंकि इसमें हमें यही दिखा है आई जी बराबर होगा I minus M D square. अब देखते हैं अगले क्वेश्चन को। व्यास के प्रति जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करने के लिए लंबवत अक्षों के प्रमेय का उपयोग नहीं किया जा सकता है, ऐसा पिंड है। तो देखिए दोस्तों, ऐसा पिंड वह होगा यानी कि जिसे किसी तल में नहीं रखा जाता हो या फिर तल में उसको घुमा कर रखने पर यानी कोई फर्क नहीं पड़ता हो, तो वह होगा पिंड होगा गोला, क्योंकि गोले को किसी एक तल में नहीं रखा जा सकता है क्योंकि ये थ्री डी के रूप में होता है। बल्कि जो चकती होती है यानी कि एक सिक्का, उसको किसी तल में रख, रखा जा सकता है और वलय को भी एक तल में रखा जाता है, ब्लेड को भी एक तल में, क्योंकि ये चपटी हुआ करती हैं। बल्कि जो गोला होता है वो गोलाकार होता है, इस कारण उसमें यानी कोई भी किसी तल में दो अक्ष खींचने पर जो तीसरा अक्ष खींचेंगे वो बाकी दो अक्षों के समान ही होगा। माना कि ये दो अक्ष हैं गोले के अंदर ये खींच लेते हैं और तीसरा अक्ष इसके लंबवत काटेगा तो यह भी अन्य दो अक्षों के समान ही होगा, क्योंकि व्यास के समांतर होगा और केंद्र से गुजरेगा, इसलिए इसके जो लंबवत अक्षों की परिमेय होती है वो नहीं निकाल सकते, क्योंकि जो लंबवत अक्षों की परिमेय के अंदर जो लंबवत अक्ष होता है वो अन्य दो अक्षों से भिन्न होना चाहिए। जैसे चकती में होता है यानी कोई सिक्का होता है उसमें जो तल में ही दो अक्ष होते हैं वह जो उसके लंबवत अक्ष होता है उसे भिन्न होती हैं, क्योंकि वह सिक्के से कम ही दूरी से गुजरता है, इसलिए उसका जड़त्व आघूर्ण उन दो अक्षों से भिन्न होगा जो उसके तल में है। अब देखते हैं अगले क्वेश्चन को। इसका तीन नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर एक।
अब अगला क्वेश्चन, द्रव्यमान के अंदर वह बिंदु है जिसके सापेक्ष किसी पिंड के लिए निम्न में से एक राशि का मान शून्य होगा। तो देखिए जो, जो द्रव्यमान के अंदर होता है उस के सापेक्ष जो द्रव्यमान आघूर्ण का मान होगा उस बिंदु पर शून्य होता है, क्योंकि द्रव्यमान आघूर्ण होता है एम आर स्क्वायर और यहाँ पर जो आर होती है ये आर दूरी, यह द्रव्यमान के अंदर से दूरी होती, द्रव्यमान के अंदर से किसी बिंदु की दूरी होती है। लेकिन यदि हमें द्रव्यमान के अंदर पर ही द्रव्यमान आघूर्ण का मान निकालना हो तो यानी आर का मान जीरो हो जाएगा, यानी किसी बिंदु पर किसी उसी बिंदु से दूरी जीरो होती है तो द्रव्यमान आघूर्ण का मान शून्य हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन, एक वलय क्षैतिज तल पर वी वेग से लुढ़क रहा है तो उसकी घूर्णन गतिज ऊर्जा का मान रेखीय गतिज ऊर्जा के मान से होगा तो अधिक होगा या से कम होगा के समान होगा या वलय के द्रव्यमान पर निर्भर करेगा। तो देखिए दोस्तों, वलय के लिए जो घूर्णन त्रिज्या का मान होता है वह वास्तविक त्रिज्या के बराबर होता है, इसलिए इसकी जो गतिज ऊर्जा होगी वह घूर्णन गतिज ऊर्जा के बराबर होगी, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। बाकी जो चकती होती है या फिर कोई ठोस बेलन होता है या फिर गोला होता है उसके लिए घूर्णन त्रिज्या का मान, घूर्णन गतिज ऊर्जा का मान जो होगा वह रेखीय गतिज ऊर्जा से कम होगा, क्योंकि उनके लिए जो घूर्णन घूर्णन त्रिज्या होती है वह कम होती है। लेकिन वलय के लिए जो घूर्णन त्रिज्या होती है वह वास्तविक त्रिज्या के बराबर होती है, इसलिए इसकी घूर्णन गतिज ऊर्जा भी रेखीय गतिज ऊर्जा के समान ही होगी। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, समान द्रव्यमान तथा त्रिज्या का एक वलय और चकती के ज्यामितीय अक्ष के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण का मान चकती का अधिक होगा, वलय का अधिक होगा, दोनों को बराबर होगा, उपयुक्त में से कोई नहीं। देखिए दोस्तों, इंडेक्स में, में हमने देखा था जो वलय की जो त्रिज्या होती, घूर्णन त्रिज्या होती है वह चकती से अधिक होती है, क्योंकि वलय की होती है आर और चकती की होती है आर बाई रूट टू, इसलिए जो जड़त्व आघूर्ण निकालेंगे वह आर पर निर्भर करता है। तो जिसकी घूर्णन त्रिज्या अधिक होगी उसी का जड़त्व आघूर्ण अधिक होगा। तो यहाँ पर वलय का जड़त्व आघूर्ण अधिक होगा क्योंकि वलय की घूर्णन त्रिज्या अधिक होती है। तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर दो। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, निश्चित मात्रा में उपलब्ध पिघली हुई धातु को समान त्रिज्या की आकृति में डालना है कि उसकी सममित अक्ष के प्रति जड़त्व आघूर्ण अधिकतम होगा। तो दोस्तों सममित अक्ष के सापेक्ष हमें जड़त्व आघूर्ण निकालना है और हमें मटेरियल है जो धातु है वो है समान दी हुई है और समान त्रिज्या दी हुई है, तो घूर्णन त्रिज्या पर जड़त्व आघूर्ण निर्भर करेगा। तो घूर्णन त्रिज्या सर्वाधिक होती है वलय की, उससे कम होती है चकती और ठोस बेलन की, और सबसे कम होती है ठोस गोले की। तो यहाँ पर जिसकी घूर्णन त्रिज्या सर्वाधिक होगी उसी का जड़त्व आघूर्ण सर्वाधिक होगा या अधिकतम होगा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, क्योंकि वलय की ही जो घूर्णन त्रिज्या होती है वो सर्वाधिक होती है और उसका मान होता है आर. बल्कि जो ठोस बेलन और चकती की होती है उसकी होती है आर बाई रूट टू, और जो ठोस गोला होता है उसकी होती है two by three, root two by three होती है। अब है अगला क्वेश्चन, निम्न अक्ष के सापेक्ष वलय का जड़त्व आघूर्ण अधिकतम होगा। तो हमें बताना किस अक्ष के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण अधिकतम होगा, व्यास के सापेक्ष, अक्ष के सापेक्ष, तल में स्पर्श रेखा के सापेक्ष या तल के लंबवत स्पर्श रेखा के सापेक्ष। देखिए दोस्तों, इसका मान हमें जो परमे होती है सम जड़त्व आघूर्ण की समांतर परमे और लंबवत परमे, उनकी सहायता से निकालते हैं। माना कि यह कोई चकती है या इसे वलय भी मान सकते हैं, यदि बीच में से भरी हुई होगी तो चकती होगी वरना वलय होगी। तो इसमें यदि कोई अक्ष है, इसमें कोई अक्ष के सापेक्ष और इस पर यानी कि तल में स्पर्श रेखा के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण निकालते हैं तो उसका मान उसके अक्ष के तल के लंबवत स्पर्श रेखा से कम होगा। तो जो तल के लंबवत स्पर्श रेखा के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण निकालते हैं वो सर्वाधिक होगा, क्योंकि उसका मान होता है टू एम आर स्क्वायर। बल्कि इसके तल में स्पर्श रेखा के सापेक्ष निकालते हैं वो होता है three by two M R square, तो हमारा अधिक होता है टू एम आर स्क्वायर इसका सर्वाधिक। तो जो ये जो तल के लंबवत स्पर्श रेखा होगी उसका सर्वाधिक होगा, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, समान द्रव्यमान तथा मोटाई की दो चकतियां भिन्न भिन्न पदार्थों की बनी हुई है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो देखते हैं इसका राइट आंसर हो जाएगा। हमें ऑप्शन दिए हुए हैं कि अधिक घनत्व की चकती का व्यास और जड़त्व आघूर्ण दोनों अधिक होंगे, या फिर व्यास अधिक होगा और जड़त्व आघूर्ण कम होगा, या फिर व्यास कम होगा जड़त्व आघूर्ण अधिक होगा, या फिर दोनों ही कम होंगे। तो देखिए दोस्तों, यदि किसी वस्तु का घनत्व अधिक होता है यानी तो हम समझते हैं कि उसके जो धातु के कण हैं वो पास पास होते हैं, तो हमें द्रव्यमान समान दिया हुआ है, तो जिसका घनत्व अधिक होगा तो उसमें वह द्रव्यमान कम ही आयतन में सीमित हो जाएगा, या इस कारण जिसका जो व्यास यानी कि कम कम ही त्रिज्या का या फिर कम ही व्यास का वह पिंड बनाएगा, इस कारण इसका व्यास कम हो जाएगा, क्योंकि इसके कण पास पास आ जाएंगे और जो कम जिसका घनत्व कम होगा उसके दूर दूर जाएंगे, इसलिए वह वस्तु बड़ी बनेगी और इस, इसलिए इसका अधिक घनत्व वाली का व्यास कम हो जाएगा और व्यास कम होने के कारण इसकी घूर्णन त्रिज्या भी कम होगी, इस कारण जड़त्व आघूर्ण भी कम हो जाएगा। तो हमारा राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर यानी दोनों ही कम हो जाएंगे। अब है अगला क्वेश्चन, समान द्रव्यमान व त्रिज्या की वलय और चकती का जड़त्व आघूर्ण भी समान है। यदि वलय की अक्ष और उसके तल में स्थित स्पर्श रेखा हो तो चकती की अक्ष है। तो देखिए दोस्तों, वलय में हमें उसके अक्ष को तल में स्थित माना गया है, तो जो चकती होगी उसके अंदर तल के लंबवत स्पर्श रेखा में होगी, क्योंकि जो वलय होती है उसका जड़त्व आघूर्ण चकती का दो गुना होता है। इस कारण वलय का जो तल में जो जड़त्व आघूर्ण होगा वह चकती के लिए उसके तल के लंबवत होता है, इसलिए इसका होगा राइट आंसर ऑप्शन नंबर चार। अब है अगला क्वेश्चन, दो समान द्रव्यमान तथा त्रिज्या की परंतु असमान मोटाई की चकतियों का व्यास व्यास के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण होगा, दोनों का समान होगा, पतली चकती का अधिक होगा, मोटी चकती का अधिक होगा, पतली चकती का कम होगा। देखिए दोस्तों, जो जड़त्व आघूर्ण होता है वह उसकी मोटाई पर निर्भर नहीं करता, बल्कि उसके द्रव्यमान और त्रिज्या पर ही निर्भर करता है, यानी कि घूर्णन त्रिज्या पर ही निर्भर करता है। ये होता है एम के स्क्वायर होता है। यहाँ पर एम होता है द्रव्यमान, के होता है घूर्णन त्रिज्या, तो यानी इन दो पर ही डिपेंड करेगा, मोटाई पर निर्भर नहीं करता, इसलिए इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर एक, दोनों का समान होगा, क्योंकि यह मोटाई पर निर्भर नहीं करता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, खोखले तथा ठोस गोले जिनकी त्रिज्याएं तथा द्रव्यमान समान हो तो किसको घुमाना मुश्किल होगा। तो देखिए दोस्तों, जिसकी घूर्णन त्रिज्या का मान अधिक होगा उसका जड़त्व आघूर्ण अधिक होगा, और जिसका जड़त्व आघूर्ण अधिक होगा उसको घुमाना उतना ही मुश्किल होता है। और हम जानते हैं और इंडेक्स में भी दिखाया गया है कि खोखले गोले की जो घूर्णन त्रिज्या का मान होता है वो अधिक होता है और ठोस गोले की घूर्णन त्रिज्या का मान कम होता है, इसलिए जो खोखला गोला होगा उसका जड़त्व आघूर्ण अधिक होगा और उसको घुमाना उतना ही मुश्किल होगा। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, खोखले गोले को घुमाना मुश्किल होगा <clears throat> क्योंकि इसकी घूर्णन त्रिज्या का मान अधिक होता है और इसका जड़त्व आघूर्ण अधिक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसी आकृति का इसकी अक्ष के अनुदिश जड़त्व आघूर्ण इसके लंबवत अक्ष के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण के बराबर है तो आकृति होगी। तो देखिए दोस्तों, वही है यानी कि इसमें लंबवत अक्ष लंबवत अक्ष की जो प्रमेय होती है वह उप काम में नहीं आती, यानी फेल हो जाती है। यह कह रहा है कि यदि ऐसा कौन सा पिंड होगा जिसमें उसके तल में दो अक्ष खींचेंगे और इसके लंबवत अक्ष होगा, उसका जड़त्व आघूर्ण इन दोनों के बराबर होगा, बल्कि इनके योग के बराबर नहीं होगा। यानी कि जो लंबवत अक्षों की जो प्रमेय होती है उसके विपरीत होगा। हमें वह है प्रमेय बताती है कि योग के बराबर होना चाहिए, बल्कि यह डायरेक्ट जो तीसरा अक्ष है इन दोनों के लंबवत उनके डायरेक्टली बराबर होगा, इसके बराबर होगा और इसके भी तीनों का जड़त्व आघूर्ण है वो बराबर होगा। तो मैंने आपको पहले क्वेश्चन में बताया है जो किसी तल में रखे जा सकते हैं या किसी उसके तीनों अक्ष यानी कि जो भिन्न भिन्न होते हैं उनके लिए जड़त्व आघूर्ण प्रमेय होती है वो है का उपयोग में ली जा सकती है, बल्कि जिसके लिए तीनों अक्ष समान होते हैं उसके लिए काम में नहीं ली जाती। और जो गोलीय कोश होता है उसके लिए तीनों अक्ष यानी किसी भी दिशा से तीन लंबवत अक्ष से तीनों समान ही होंगे, इसलिए वह लंबवत अक्षों का पालन नहीं करेगा। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। चकती के लिए भी जो तीन अक्ष खींचेंगे वह अलग अलग होंगे, दो तो तल में होगा और एक तल के लंबवत होगा। ठोस बेलन ने भी एक तो जो दो व्यास होंगे उसके उससे गुजरेंगे और एक उसके बेलन के मूल अक्ष से गुजरता है, तो तीनों अक्ष अलग अलग हो जाएंगे, वलय के भी लिए अलग होंगे। लेकिन गोल गोलीय कोश के लिए तीनों अक्ष हैं वो समान होंगे और समान होने के कारण उनका जड़त्व आघूर्ण भी समान होगा और राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। तो देखिए दोस्तों, इसी क्वेश्चन के साथ आज का हमारा वीडियो समाप्त हो जाता है। और यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसके लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए अगले वीडियो में ऐसे ही क्वेश्चनों के साथ फिर से मिलेंगे। जय हिंद दोस्तों।